lihocin plant growth regulator जिसका उपयोग पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। यह एक क्लोरोमेक्वेट क्लोराइड यौगिक है जो गिब्रेलिन्स के उत्पादन को रोककर काम करता है, एक पौधे का हार्मोन जो विकास को बढ़ावा देता है। lihocin का उपयोग वनस्पति विकास को कम करने और फूल और फलने को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग फलों और सब्जियों के आकार और वजन को बढ़ाकर उपज की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए भी किया जाता है। lihocin plant growth regulator एक सुरक्षित और प्रभावी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है जिसका उपयोग कई वर्षों से किया जा रहा है। इसे कपास, आलू, बैंगन, अंगूर और सोयाबीन सहित विभिन्न फसलों पर उपयोग के लिए पंजीकृत किया गया है। lihocin का उपयोग कैसे करें? lihocin plant growth regulator को पौधों पर पत्ते पर स्प्रे के रूप में लगाया जाता है। अनुशंसित अनुप्रयोग दर फसल और नियंत्रण के वांछित स्तर के आधार पर भिन्न होती है। lihocin का उपयोग करते समय लेबल निर्देशों का सावधानीपूर्वक पालन करना महत्वपूर्ण है। सुरक्षा सावधानियाँ। lihocin plant growth regulator एक अपेक्षाकृत सुरक्षित प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, लेकिन इसका उपयोग करते समय सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। lihocin को संभालते समय हमेशा दस्ताने और आंखों की सुरक्षा पहनें। त्वचा और आंखों के संपर्क से बचें। यदि lihocin त्वचा या आंखों के संपर्क में आता है तो उस क्षेत्र को तुरंत पानी से धो लें। भंडारण। lihocin को ठंडी, सूखी जगह पर स्टोर करें। बच्चों और पालतू जानवरों की पहुंच से दूर रखें। lihocin के उपयोग के लाभ। वनस्पति विकास को कम करता है और फूल और फलने को बढ़ावा देता है। फलों और सब्जियों का आकार और वजन बढ़ाकर उपज की गुणवत्ता में सुधार करता है। लेबल निर्देशों के अनुसार उपयोग किए जाने पर सुरक्षित और प्रभावी। फसलों के लिए lihocin plant growth regulator की खुराक फसल और नियंत्रण के वांछित स्तर के आधार पर भिन्न होती है। निम्नलिखित कुछ सामान्य दिशानिर्देश हैं। कपास, प्रति एकड़ सौ माइनस दो सौ गैलन पानी में दो माइनस चार फ्लूइड आउंस lihocin डालें। वानस्पतिक विकास को कम करने और फूल आने को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभिक वानस्पतिक अवस्था में लगाएं। आलू, सौ माइनस दो सौ गैलन पानी में प्रति एकड़ एक माइनस दो फ्लूइड आउंस lihocin डालें। फल लगने को बढ़ावा देने और छोटे आलुओं की संख्या कम करने के लिए फूल आने की शुरुआती अवस्था में लगाएं। बैंगन, प्रति एकड़ सौ माइनस दो सौ गैलन पानी में दो माइनस चार फ्लूइड आउंस lihocin डालें। फल लगने को बढ़ावा देने और छोटे फलों की संख्या कम करने के लिए फूल आने की शुरुआती अवस्था में लगाएं। अंगूर, सौ माइनस दो सौ गैलन पानी में प्रति एकड़ एक माइनस दो फ्लूइड आउंस lihocin डालें। वानस्पतिक वृद्धि को कम करने और फूल आने को बढ़ावा देने के लिए कलिका फूटने की अवस्था में लगाएं। सोयाबीन, सौ माइनस दो सौ गैलन पानी में प्रति एकड़ एक माइनस दो फ्लूइड आउंस lihocin डालें।
फली लगने को बढ़ावा देने और छोटी फलियों की संख्या कम करने के लिए फूल आने की अवस्था में लगाएँ। लिहोसिन का उपयोग करते समय लेबल निर्देशों का सावधानीपूर्वक पालन करना महत्वपूर्ण है। लेबल प्रत्येक फसल के लिए खुराक, आवेदन के समय और सुरक्षा सावधानियों पर विशिष्ट जानकारी प्रदान करेगा। लिहोसिन का उपयोग करते समय ध्यान रखने योग्य कुछ अतिरिक्त बातें यहाँ दी गई हैं। लिहोसिन सभी फसलों पर प्रभावी नहीं है। ये सुनिश्चित करने के लिए लेबल की जांच करना महत्वपूर्ण है कि यह उस फसल पर उपयोग के लिए पंजीकृत है जिसे आप उगा रहे हैं। लिहोसिन कुछ पौधों के लिए हानिकारक हो सकता है, इसलिए इसकी अधिक मात्रा से बचना महत्वपूर्ण है। लिहोसिन मधुमक्खियों के लिए हानिकारक हो सकता है, इसलिए खिलने की अवधि के दौरान इसे लगाने से बचना महत्वपूर्ण है। लिहोसिन plant growth regulator एक अपेक्षाकृत सुरक्षित उत्पाद है, लेकिन इसका उपयोग करते समय सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। लिहोसिन को संभालते समय हमेशा दस्ताने और आंखों की सुरक्षा पहनें। त्वचा और आंखों के संपर्क से बचें। यदि लिहोसिन त्वचा या आंखों के संपर्क में आता है तो उस क्षेत्र को तुरंत पानी से धो लें। लिहोसिन को ठंडी, सूखी जगह पर स्टोर करें। बच्चों और पालतू जानवरों की पहुंच से दूर रखें। यदि आप लिहोसिन का उपयोग करने पर विचार कर रहे हैं तो कृपया ये निर्धारित करने के लिए अपने स्थानीय कृषि विस्तार एजेंट या प्रमाणित फसल सलाहकार से परामर्श लें कि क्या यह आपकी आवश्यकताओं के लिए सही पौधा विकास नियामक है। कुल मिलाकर लिहोसिन plant growth regulator एक सुरक्षित और प्रभावी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है जिसका उपयोग फसलों की उपज और गुणवत्ता में सुधार के लिए किया जा सकता है। हालांकि, किसी भी संभावित जोखिम से बचने के लिए लेबल निर्देशों के अनुसार इसका उपयोग करना महत्वपूर्ण है।